Hello friends, welcome to my channel gardening with Neelam. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हैं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, हम सभी को पेड़ पौधे लगाना पसंद है और ऐसा कोई नहीं है जिसे इन पौधों को देखकर अच्छा न लगता हो। हर कोई चाहता है कि हम भी कुछ पौधे तो ज़रूर ही लगाएं, लेकिन कुछ रीज़न की वजह से लोग थोड़ा डरते हैं, घबराते हैं कि बहुत से लोगों को ये है कि बहुत महंगी गार्डनिंग होती है और कैसे करें, बड़े पॉट चाहिए, खर्चा बहुत होता है। बट ऐसा नहीं है। आज मैं आपके साथ इस वीडियो में बताऊंगी कि हम फ्री के प्लांटर, फ्री के प्लांट्स, इन सबसे भी अपने घर को सुंदर बना सकते हैं, अपना एक छोटा सा गार्डन बना सकते हैं और धीरे धीरे वो छोटा सा गार्डन उन्हीं प्लांट्स को और भी ज़्यादा बढ़ा करके हम लोग बड़ा गार्डन बना सकते हैं और बहुत ही खूबसूरत बन जाता है। तो मैं ज़्यादातर वेस्ट मटेरियल का ही यूज़ करती हूँ और कोई भी कबाड़, जब से मैं गार्डनिंग करने लगी हूँ फ्रेंड्स, तो मुझे तो कोई चीज़ कबाड़ लगती ही नहीं, बेकार लगती ही नहीं। सभी चीज़ का मुझे लगता है कि हर चीज़ का इस्तेमाल हो सकता है। तो ये मेरे घर के गैलरी का एरिया है, तो यहाँ देख सकते हैं आपको ये और टर्टल वाइन है और ये देखें कितनी अच्छी हेल्दी है और इसको बहुत बड़े गमले में नहीं लगाया है मैंने, छोटा सा वेस्ट मटेरियल है। ये सारे प्लांट्स मेरे सब, जैसे ये स्पाइडर प्लांट है तो एक प्लांट से हज़ार प्लांट बना लिए हैं मैंने। और देख सकते हैं छोटे से ये कोल्ड ड्रिंक की बॉटल से मैंने इस तरह से बनाया हुआ है और देखें फ्री का ही, लेकिन कितना खूबसूरत लगता है, सबको बहुत ही पसंद आता है। और इसी एक स्पाइडर प्लांट के इस तरह से रनर से बहुत सारे स्पाइडर प्लांट तैयार हो जाते हैं। सिर्फ एक पौधा मैं ले आई थी और मैं लोगों को गिफ्ट भी करती हूँ। आप खुद अगर आप पौधे लगा रहे हैं तो आप लोगों को भी बांटिए, जिससे कि हरियाली में योगदान मिल सके। ये देखें वैंड्रिक ज्यू है, ये भी कटिंग से आसानी से लग जाती है। ये टैंगल हार्ट है, इसको तो मैं कट, ये दो इंच की कटिंग लेकर आई थी और आज मेरे पास तीन से चार पॉट में है। चाहूँ तो और भी लगा लूँ। बहुत तेज़ी से ये फैलते हैं और बहुत कम मिट्टी और छोटे से छोटे पॉट में भी आसानी से लग जाते हैं। तो इस तरह से छोटे जो जड़ों वाले पौधे होते हैं उनको लगा करके आप अपने गार्डनिंग के शौक़ को पूरे कर सकते हैं। तो ये सभी प्लांट्स जो हैं फ्री के ही हैं मेरे पास। पान का प्लांट भी कटिंग से आसानी से लग जाता है, जैसे मनी प्लांट लगता है कटिंग से वैसे ही। और ये देखें, ये मैं पार्क से लाई थी, इससे मैंने पांच प्लांट तैयार कर ली। ये मदर प्लांट है प्लूमेरिया का, चंपा का, देख सकते हैं। और नीचे मैंने ये रियो का लगाया हुआ है, टर्टल वाइन लगाई है। ये टेरेस पे है तो इससे इसको जो नमी भी मिलती रहती है। गमला जो है ग्रो बैग सूखता नहीं, मिट्टी सूखती नहीं, तो बार बार पानी बहुत ज़्यादा देने की ये ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो मल्चिंग का काम कर रहा है। और ये देखें सभी के सभी, कोई तेल की बॉटल है, कोल्ड ड्रिंक है। मैंने एक में लक्ष्मण बूटी लगाया है, एक में टर्टल वाइन लगाई है। तो चंपा भी बहुत आसानी से कटिंग से लग जाता है। और ये देखें, ये स्पाइडर प्लांट है। स्पाइडर प्लांट तो मेरे यहाँ बहुत ज़्यादा है। और ये देखें नर्सरी ग्रो बैग में, मतलब जो पॉली बैग में आते हैं प्लांट्स लेकर के, उसको बिल्कुल भी मैं फेंकती नहीं हूँ। बहुत यूज़फुल है फ्रेंड्स, आप भी मत फेंका करिए। ज़्यादातर मेरे सारे प्लांट जो है प्लांटर है जो जुगाड़ वाले ही हैं, कबाड़ से जुगाड़ वाले ही हैं। और सबसे ये देखें, ये बैम्बो है, जब मेरे यहाँ छत लगी थी, रूम बन रहा था ऊपर का, तो उसी में से ये बैम्बो निकला था, मिस्त्री लोग फेंक दिए थे। और ये देखें गेहूं के कुछ बीज गिर गए थे, तो एक गेहूं निकल के आया, उसके देखें इस तरह से बीज भी तैयार हो गए। तो इस तरह से ये बहुत छोटा सा पॉट है, लेकिन इसमें टर्टल वाइन बहुत ही आसानी से लग गई है और अच्छे से सर्वाइव भी कर रही है। चूँकि धूप बहुत ज़्यादा हो रही है तो बहुत से पौधे मुरझाए हैं, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा बहुत मेहनत से ख्याल रखती हूँ इन सबों का। कितनी भी तबीयत ख़राब हो जाए लेकिन मैं इनकी केयर करना नहीं भूलती हूँ। और बड़े प्लांट में, प्लांटर में मैं इस तरह से नीचे लक्ष्मण बूटी लगा दी हूँ। और ये देखें, ये रसगुल्ले का डिब्बा आया था, उसी में मैंने ये देखें ड्रेसीना का प्लांट लगाया हुआ है, कितना खूबसूरत लग रहा है। ये ग्रीन वाला ड्रेसीना है। और ये है अजवाइन प्लांट, ये भी फ्री का ही है प्लांट है। तो इसको छूने पे बिल्कुल मखमली एहसास होता है, वेलवेट की तरह इसकी पत्तियाँ लगती हैं और कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है। इसी तरह से यहाँ पर देखें कोलियस प्लांट है। कोलियस भी तीन से चार इंच की कटिंग भी ऐसे तोड़ के ले आएंगे, बालू में या सैंडी सॉइल में लगा देंगे तो लग जाएगा। टेरेस पे मेरे ज़्यादातर ही जो भी चीज़ें हैं कबाड़ से जुगाड़ हैं और फ्री के ही प्लांट हैं और प्लांटर हैं। तो ये देखें कबूतर यहाँ पानी आज डाली हूँ तो कबूतर पानी पी रहे हैं। मैं वैसे पानी रख देती हूँ बाल्टी में साइड में, लेकिन जब रहती हूँ तो आसपास नहीं आते हैं। और ये देखें सारे थर्माकोल के जो भी घर में सामान आता है तो ये इस तरह से थर्माकोल के बॉक्स मिलते हैं। और ये देखें कबूतर लोग इनको नोच नोच के पता नहीं इनको क्या मिलता है, इसको इससे खाने से क्या मिलेगा इनको, फिर भी ये सब तोड़ डाल रहे हैं। तो एक में लक्ष्मण बूटी और रेन लिली मेरा खिलना शुरू हो गया है फ्रेंड। है तो बारिशों वाला पौधा, लेकिन अभी से ही ये खिलना शुरू हो गया है। तो इस तरह से देखें सारी की चीज़ें ये सब फेंक देते हैं हम लोग, सारी की सारी चीज़ें फेंक देते हैं और इनका इनका इस्तेमाल करें तो देखें फ्री का ही गार्डन तैयार हो गया है। और ये रेन लिली का भी एक बल्ब लेके आई थी। और ये देखें ये नर्सरी पॉली बैग में जो कि लोग सब लोग फाड़ के फेंक देते हैं उसमें लगा हुआ है। ये पॉली बैग है, इसमें दूध की थैली है बड़ी सी, उसमें आया मैंने लगाया हुआ है। ये देखिए कितना हरा भरा प्लांट है, अमरूद का है। और ये सारे जो नर्सरी पॉली बैग होते हैं वो सब मैं फेंकती हूँ, कटिंग वगैरह लगा देती हूँ। और ये लेमन का प्लांट है देखिए, और साथ में इसमें ओल जो सूरन होता है ना, जब मैंने अचार बनाया था लास्ट ईयर तो छोटा सा टुकड़ा था तो मैंने इसे मिट्टी में दबा दिया था, तो इसको भी लगा दिया। और अभी देखें मेरी गुलदाउदी में भी फ्लावरिंग हो रही है। है तो ये पर्पल कलर का, लेकिन अब इस समय वाइट कलर का दिख रहा है। और ये छोटे से बास्केट में पिटूनिया पिटूनिया में भी अभी फ्लावर्स निकल रहे हैं, एक दो निकलते हैं, उतने अच्छे तो नहीं निकलते हैं लेकिन फिर भी निकल रहे हैं। और ये प्लांट ये देखें किचन कंटेनर है, टूट गया था ऊपर का पार्ट तो मैंने काट करके इससे से प्लांट लगा दिया। और ये ऑयल कंटेनर है, छोटा सा एक लीटर की बॉटल जो आती है। और ये पेंट का डिब्बा में मैंने कलांचो लगाया है। और ये देखें डेविल्स बैकबोन की एक वैरायटी है। डेविल्स बैकबोन की मेरे पास तीन वैरायटी है। और मुझे प्लांट्स कलेक्ट करना बहुत ही अच्छा लगता है। और आप ये देख सकते हैं रियो का कोई जो है मिठाई का डिब्बा है तो कोई फूड कंटेनर है। और इस तरह से मैंने पौधा लगाने के बाद जो ईंटे के टुकड़े होते हैं छोटे छोटे उसको भी डाल दिया जिससे कि इनमें नमी बनी रहे। बहुत ही तेज़ी से सूख जाते हैं, लेकिन ये सभी प्लांट जो हैं वो छोटे से छोटे कंटेनर में, वेस्ट मटेरियल्स में, आप किसी भी चीज़ में बस थोड़ी सी मिट्टी, यहाँ तक कि आप कपड़े की रुमाल को भी अगर मिट्टी से और पत, मतलब किसी तरह से मिट्टी को कोकोपीट में डाल करके लगा दें तो भी ये बस इनको थोड़ा सा नमी चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं, और ये पौधे सर्वाइव कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स सिर्फ घबराएं नहीं गार्डनिंग करने में, आप एक छोटी सी शुरुआत करें, आपको आइडियाज़ मिलने शुरू हो जाएंगे। ये देखें ये सभी गर्मियों का फूल है, फूल वाला पौधा है जो कि बहुत छोटी छोटी कटिंग भी आसानी से लग जाती है। मेरे सभी लक्ष्मण बूटे में बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग हो रही है और स्पेन फ्लावर मैं हटाती रहती हूँ जो फूल सूख जाते हैं। सभी को तो हटाना संभव नहीं है, लेकिन कुछ कुछ जो मेरे आँखों के सामने आता है, हाथ के आसपास दिख जाता है तो उसको हटा देती हूँ। और ये देखें लेमन प्लांट में भी मैंने लगा दिया है, ये भी कटिंग से लगा हुआ लेमन प्लांट है, बहुत ज़्यादा अच्छी खुशबू आती है यहाँ तक कि पत्तियों में भी। और ये देख सकते हैं ये भी थर्माकोल का ही बॉक्स है, कोई सामान आया था उसमें भी लक्ष्मण बूटी लग गई है आसानी से। और इस तरह से देखें सभी वेस्ट मटेरियल है। और इसको तो मैंने हैंगिंग प्लांटर के रूप में बनाया हुआ है। ये पेंट का डिब्बा है, एक लीटर का जो पेंट आता है ना वॉल के लिए, तो उसी को भी मैंने बना। और ये देखें गुड़हल का इतना बड़ा पौधा जो कि कटिंग से लगाने के बाद बहुत अच्छी ग्रो कर ग्रोथ हो रही है, लेकिन इसमें कभी-कभी मिली बग्स का अटैक हो जाता है। तो लिक्विड सोप और लिक्विड हैंड वॉश को मैं घोल बना करके इसको स्प्रे कर देती हूँ। और ये देखें अरवी के पत्ते की जो पकौड़ी वगैरह के लिए, साग के लिए होता है, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत आसानी से लग जाते हैं। और ये छोटा सा कोलियस को मैंने कटिंग लगाया, इसलिए इसको शेड में रखा है, प्लांट के नीचे रखा है।
और ये देखिए मेरा टिकोमा का प्लांट सामने यहाँ से सीधे सूर्य देव, जब मॉर्निंग में सूरज देवता यहाँ से पूरे पौधों को बिल्कुल अच्छी धूप मिलती है यहाँ पे। और ये भी मैंने ग्रो बैग बनाया है बोरी से कटिंग करके। और इसी में देखें मैंने नेक्स्ट ईयर के लिए जो है गुलदावदी की कटिंग सेव कर दी और मैं इसको बढ़ने नहीं देती हूँ। इस तरह से पिंचिंग करती रहती हूँ, ऊपर की टिप तोड़ देती हूँ तो वो नई नई ब्रांच निकालना है, छोटे में ये घना रहेगा। फिर जब सितंबर, अक्टूबर में मैं इनको फिर गमले में लगा दूँगी। तो चारों तरफ मैं लक्ष्मण बूटी लगा रही हूँ। और ये देखें जो पोछे वाली बाल्टी है उसी में मैंने बैगन लगाया है और इस साइड वाले पार्ट में मैंने लक्ष्मण बूटी लगा दिया है। तो बकेट भी सब लोग फेंक देते हैं, क्या ज़रूरत है फेंकने की, कबाड़ में क्या मिलेगा। और ये देखें ये मेरा जो है इस तरह से कटिंग से लगाए हुए सारे पौधे हैं। और मैं थोड़े थोड़े किसी किसी में स्टोन भी रख देती हूँ, जिससे कि जो नहीं जैसे कंस्ट्रक्शन का या दिए टूटे हैं तो कोई भी टुकड़ा बिल्कुल फेंके नहीं। मेरे यहाँ तो सब कुछ साइड में पड़ा रहता है और इस्तेमाल भी होता है ड्रेनेज सिस्टम में भी, जैसे गमले के नीचे ड्रेनेज अच्छा रहे उसके लिए भी मैं एक से दो इंच तक के ऐसे टुकड़े डाल देती हूँ। या कोई गमला टूट जाता है तो उसके टुकड़े टुकड़े करके रख लें। दीपक जो दीपावली के या पूजा के दीपक होते हैं उनके टुकड़े बना के रख लें, तो ये सभी पौधों के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। अब आइए देखिए एक साइड पे यहाँ पर भी मैंने कुछ प्लांट लगाए हैं। कुछ तो मार्केट का ग्रीन वाला जो है वो मार्केट का ग्रीन बैग है। और ये देखिए कोल्ड ड्रिंक की बॉटल में हमेशा हमेशा इसी में लक्ष्मण बूटी रहता है। सर्दियों में सब जगह के लक्ष्मण बूटी ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पर सुरक्षित रहता है। तो फिर गर्मियाँ जब आती हैं तो मैं इसमें से कटिंग ले लेकर के लगा देती हूँ। और ये देखें एक ग्रो बैग में जो कि मैंने ख़रीदा था तो उसमें तीन तरह के प्लांट लगाए हैं। उसमें चंपा लगा हुआ है और ये देखिए करी पत्ता का और पीपल के पौधे बहुत मेरे यहाँ निकल आ रहे हैं। फ्रेंड्स बताइएगा इसका क्या करें, बाहर हटा दें। मैं मुझे तो कोई भी प्लांट निकालने का मन नहीं करता है। और ये देखें यहाँ पे भी अपने से जमा हुआ, साइड से जम गया है, पता नहीं कैसे। ये पर्पल हार्ट का प्लांट है। और यहाँ पर देखें इस तरह से छोटे-छोटे जो थैले वगैरह आते हैं जो सब्जी में मिलते हैं उसमें भी मैंने लगा दिया है। तो इस तरह से भी आप लोग अपने घर में गार्डनिंग करके अपने गार्डनिंग के शौक़ को पूरा कर सकते हैं। एक छोटी सी कोशिश, एक छोटी सी शुरुआत से आपको आगे बढ़ने का हौसला आएगा, हिम्मत बढ़ेगी। ये देखिए ये इस रूम में बस मैंने ऐसे ही अभी रख दिया है, अब इसमें बहुत काम बाकी है। तो जो भी पौधे जो देखें इसकी पत्तियाँ बर्न हो जा रही हैं, एक साइड वाली, एक वाली, ये वाली नहीं हो रही है, ये तो एक इसके अपोजिट बैक साइड में पर्पल कलर है और ऊपर वाला फ्रंट ग्रीन कलर है।
तो ये तीनों ही प्लांट मैं कटिंग से लगाई हूँ। और ये देखिए यहाँ पे डाइफन बेचिया का प्लांट और ये स्पाइडर प्लांट, इतने सारे बेबीज़ प्रोड्यूस कर रहे हैं, कहाँ तक मैं किन किन पॉट में लगाऊंगी। लगाना ही नहीं है सिर्फ फ्रेंड्स, जब तबीयत ख़राब रहती है और जब सबको पानी देना पड़ता है और नहीं दो तो तकलीफ़ में आदमी वैसे ही नहीं बर्दाश्त कर पाता है। और ये देखें थिनर और तारपिन की बॉटल्स को मैंने कटिंग करके और इस तरह से प्लांट्स लगा लिया है और इसकी वीडियो भी मैंने शेयर की है आप लोग के साथ। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो यूज़फुल रहा होगा और फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी। तब तक आप सब अपना और अपने पौधों का बहुत बहुत ख्याल रखें और वीडियो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बहुत सारे ऐसे ही आइडियाज़ कबाड़ से जुगाड़ के आपके साथ शेयर करती रहूँगी और नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। तब तक के लिए बाय बाय। आप सब लोग अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। Bye friends.